हेलो एवरीवन तो आज हम न्यू चैप्टर अपना स्टार्ट करते हैं। फिफ्थ चैप्टर है अपना सेपरेशन ऑफ सब्सटेंस पदार्थ का अलग होना। सेपरेशन मतलब क्या होता है? अलग होना ऑफ सब्सटेंस। सब्सटेंस किसको बोलते हैं? पदार्थ को बोलते हैं, कोई प्रोडक्ट हो सकता है। अब देखिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। देर आर मैनी इंस्टेंस, तो यहाँ पे बहुत सारे उदाहरण हैं। मैनी मतलब बहुत, इंस्टेंस इंस्टेंस मतलब उदाहरण है। When we notice a substance, जब हम नोटिस करते हैं किसी सब्सटेंस को being separated from a mixture, किसी मिक्सचर से सेपरेट करने पर, सेपरेट मतलब अलग करने पर, from a mixture, mixture of materials. Mixture क्या होता है? कोई दो तीन चीज एक साथ तो अपन डाल देते हैं तो वो सब जो सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा? मिक्सचर होगा। मिक्सचर ऑफ मटेरियल्स, किसका? मटेरियल्स का। Tea leaves and separated from the liquid with a strainer while preparing tea. आपने देखा हो जो चाय पत्ती होती है, चाय पत्ती को चलनी से छाना जाता है ना, चाय को छाना जाता है, तो जो अपना जो वो होता है चलनी में जो वो मटेरियल्स रह गया तो वो चीज़ क्या होगी, प्रोसेस के थ्रू हम कर रहे हैं, चाय को छान रहे हैं सेपरेशन के थ्रू। देखिए जो टी की लीव्स होती है and separated from the liquid, और वो तो सेपरेट हो जाएगी किसके? लिक्विड से। जो लिक्विड बनता है ना अपना चाय टी बनती है, उससे सेपरेट हो जाएगी विद स्ट्रेन स्ट्रेनर। स्ट्रेनर किसको बोला गया है? जो चलनी होती है उसको बोला गया है। वाइल प्रिपेयरिंग टी, किसके समय? जब प्रिपेयर करते हैं किसी टी को। तो आपको ये डायग्राम शो कर रखा है, फिगर दे रखा है आपको, आप नॉर्मली घर में यूज करते होंगे। जैसे कोई कप है उसमें चाय जो आप छानोगे तो इसमें क्या रह जाएगा, जो प्रोडक्ट रह जाएगा, जो चाय की पत्ती होती है वो रह जाएगी, और जो लिक्विड होगा हमारा इसमें रह जाएगा। तो ये प्रोसेस क्या होगी हमारी, सेपरेशन होगी, मतलब उसको लिक्विड से जो चाय की पत्ती को अलग करने की प्रोसेस होगी वो सेपरेट क्या होगा, सेपरेट होगी वो अलग। अब इस जब इस प्रोसेस के पहले क्या था, ये दोनों एक थी, कंबाइन थी। Grain is separated from stalk while harvesting. Grains होते हैं, जो ग्रेन्स मतलब गेहूं वेहूं होते हैं ना, जो अनाज होते हैं, सेपरेटेड फ्रॉम स्टॉल्स, वो सेपरेट कर देते जाते हैं स्टॉल से वाइल हार्वेस्टिंग। किसके समय? हार्वेस्टिंग के प्रोसेस के तरह। हार्वेस्टिंग क्या होती है, जब अपनी गेहूं की कटाई होती है या किसी भी फसल की कटाई होती है तो उसके बाद जब उनसे क्या, फसलों से क्या गेहूं या कोई भी अनाज निकाला जाता है तो वो प्रोसेस क्या कहलाती है, हार्वेस्टिंग कहलाती है। मिल्क और curd is churned to separated the butter. जो मिल्क होता है, दूध होता है और दही होता है, is churned to separated the butter, उसको हम क्या करते हैं, सेपरेट कर लेते हैं उससे बटर को। जो बटर घी निकाला जाता है जैसे किसके पर, जैसे पहले दूध होता है, दूध से दही जमाते हैं, दही से क्या निकालेंगे हम, घी निकालेंगे। तो घी निकालेंगे तो क्या करेंगे हम, सेपरेट करेंगे ना, जो जैसे कर्ड से दही से छाछ होती है उससे हम सेपरेट करेंगे, उससे अलग करा जाता है बटर को। As we learned in chapter third, we get gain cotton to separate its seeds from the fiber. तो हमने जो प्रीवियस का जो चैप्टर था, थर्ड चैप्टर में हमने पढ़ा था कि जो कॉटन की वो जो कॉटन होता है उसको सेपरेट किया जाता है, अलग किया जाता है बीजों से, तो वो प्रोसेस भी क्या होती है, सेपरेशन कराती है।
आगे देखिए आप, Perhaps you might have eaten salted dalia और पोहा। तो शायद आपने अवश्य खाया होगा वो साल्टेड दलिया, नमक का, नमक डाला हुआ दलिया और पोहा, पोहा खाया होगा। If you found that if it had chilli in it you may have carefully taken them out before eating. तो पोहा होता है तो पोहे में अगर मिर्ची आ जाए, मिर्ची का कोई टुकड़ा आ जाएगा तो क्या करोगे आप, पहले उसको सेपरेट कर दोगे, अलग कर दोगे, क्योंकि आप उसको नहीं खाओगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस भी क्या होती है, एक सेपरेशन हो जाती है किसी सब्सटेंस का। Suppose you are given a basket containing mangoes and guavas and asked to separate them. तो सपोज करो यू, यू आर गिवन, तो आपने किसी को बास्केट में मैंगोज दिए है ना, एंड गवावा, गवा मतलब जो अमरूद होते हैं ना वो भी दिए, आम दिए और अमरूद दिए किसी बकेट में आपने, and ask to separate them. तो आपको किस कहा गया कि इसको सेपरेट कर दो, ठीक है, कि इसको सेपरेट मतलब गवावा को अलग रख दो और मैंगो को अलग रख दो। व्हाट वुड यू डू, तो आप क्या करोगे, pick out one kind and place them in a separate container, right. तो क्या करोगे आप, पिक उठाओगे और उसको एक सेपरेट एक प्लेस में, एक अच्छे प्लेस में उसको सेपरेट कर दोगे, मतलब अलग कर दोगे अलग अलग कंटेनर में। सीम्स इजी, ये दिखता तो बहुत आसान है, but what if the materials we want, तो लेकिन अगर हमें मटेरियल चाहिए जो हमें चाहिए, जो, जो चाहिए to separate are much smaller, अगर वो बहुत छोटे होंगे, बहुत छोटे होंगे देन मैंगो और गवावा, मतलब जो अमरूद और ये आम की तुलना में भी बहुत छोटे होंगे। तो देखिए आप उसको कैसे अलग कर सकते हो। Imagine you are given a glass of sand with salt mixed in it. तो आप सोचिए, इमेजिन करिए, मतलब कि कल्पना कीजिए, यू आर गिवन, आपके पास, आपके पास एक, एक ग्लास ऑफ सैंड, एक ग्लास मतलब एक, एक ग्लास है आपको मिट्टी है, with salt mixed in it, और उसके अंदर क्या मिल रहा है, नमक, नमक मिक्स हो रहा है उसके अंदर। Impossible even to think of separating salt from this mixture by picking out grains of sand by hand. तो आप इम्पॉसिबल होगा ना, जैसे नमक को और मिट्टी को, मिट्टी से आप नमक को अलग कैसे कर सकते हो, नहीं कर सकते, उसको छान के भी नहीं कर सकते हो, छानने की तो मिट्टी भी उतनी बारीक होती है उतना ही नमक होगा। तो ये बहुत इम्पॉसिबल बात हो जाएगी नमक को उससे अलग करने की। अब देखो आपकी कुछ इमेज, इमेज दे रखी है, ये किसकी इमेज है, जैसे कि वो चाय को बुलो कर वो घी निकालते हैं ना, उसके butter is taken out by churning milk of curd. तो ये क्या होता है, कर्निंग मिल्क मतलब जमा हुआ दही, दूध होता है और कर्ड, उसको भी क्या बोलते हैं, कर्ड बोलते हैं। तो उससे उससे, उसके थ्रू क्या बन रहा है हमारा? बटर का सेपरेट किया जा रहा है। But why would we need to separate substance like this at all is what Peli want to know. तो यहाँ पे जो पहली है वो पूछ रही है, ये क्वेश्चन कर रही है कि ये किसी सब्सटेंस को सेपरेट करना क्यों आवश्यक होता है, तो इसके बारे में वो जानना चाहती है। तो यार do your self मतलब आपके मतलब क्यों अब अगर किसी सब्सटेंस को अलग करना है तो क्यों करना है? जैसे चाय को हमें उसकी पत्तियों से अलग क्यों करना है? क्योंकि हमें वो बेटर होगा, हमें पीने के लिए आसानी होगी। और जैसे कि अपने वो बटर को उससे कर्ड से क्यों अलग करना है? क्योंकि ये बेटर होगा हमारे लिए बटर को अलग करना, तो इससे हम उसको आसानी से अलग करके उसको स्टोर कर सकते हैं। तो आपके यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी है first. In column first of table 5.1 are given few processes of separation. तो 5.1 में आपको कुछ प्रोसेस दे रखी है सेपरेशन की, सेपरेशन मतलब अलग करने की। The purpose of separation and the way separate component are used to mention it in column 2 and 3 respectively, मतलब कॉलम 2 और 3 में इसको दे रखा है। However the information given in column 2 and 3 is jumble up. Can you match each process with its purpose and the way separated component are, are used? तो इसमें बता रखा है आपको, यहाँ पे जो वो दे रखा है आपको लिस्ट दे रखी है, टेबल दे रखी है, उसके बारे में बता रखा है। अब देखिए यहाँ पे देखिए सेपरेशन प्रोसेस दे रखी है, जो चीज़ सेपरेट हो सकती है। देखिए सेपरेट स्टोन एंड राइस, जैसे चावल में से आप कंकड़ को अलग कर सकते हो, ठीक है, तो आसानी से कर सकते हो उसको भी, क्योंकि चावल वाइट कलर का होगा और कंकड़ होंगे वो थोड़े अलग कलर के, ब्राउन कलर के होंगे या कोई अलग कलर के हो जाएगा, तो उससे आप आसानी से उसको देखकर अलग कर सकते हो। तो ये चीज़ सेपरेट हो सकती है। Churning milk of to obtain butter, मतलब कि जो दूध जमा हुआ होता है तो उससे आप क्या कर सकते हो, प्राप्त कर सकते हो बटर को आसानी से, तो ये चीज़ सेपरेट हो सकती है। सेपरेट टी लीव्स, जो सेपरेट किस क्या हो सकती है, टी की लीव्स, जैसे चाय की चलनी से आप छानोगे तो चाय की पत्ती अलग हो सकती है, ये भी चीज़ प्रोसेस सेपरेट हो सकती है। अब आगे देखिए pros, pros purpose from which we do the separation, तो किस पर्पस के थ्रू हम उसको सेपरेशन करते हैं। तो देखिए to separate two different but useful component, तो हम क्या करें, सेपरेट सेपरेट पर्पस होता है, है ना, तो वो किस लिए होता है, जैसे दो दो सब्सटेंस होंगे हमारे पास, उसमें से हमको दोनों को अलग करना है, दोनों अलग अलग चाहिए हमें, तो इसलिए हमको इस पर्पज से कर सकते हैं। और जो यूजफुल होंगे, जैसे कि कोई वेस्ट होगा हमारा प्रोडक्ट, जैसे चाय पत्ती के बाद चाय होती है वो वेस्ट हो जाएगा हमारा, तो हमारे यूजफुल नहीं है तो उसको हम वेस्ट कर देंगे। तो क्या पर्पस था हमारा उसको अलग करने का, कि हमारा जो लिक्विड होता है, टी होता है लिक्विड, वो हमें प्योर मिले।
To remove non useful component जो जो यूजफुल कंपोनेंट है उसको अलग करने के लिए। टू रिमूव इम्प्योरिटी और हार्मफुल कंपोनेंट जो इम्प्योरिटी होती है और हार्म जैसे कि राइस से अपन कंकड़ को अलग करेंगे तो कंकड़ क्या होगी इम्प्योरिटी होगी हार्मफुल होगा तो इसको अलग कर दिया जाता है। तो सेपरेशन की प्रोसेस इसलिए भी होती है। अब देखिए आगे what do we do with the separated component तो हम किसी चीज़ को सेपरेट करने के लिए कंपोनेंट को सेपरेट करने के लिए क्या करेंगे? We throw away the solid component तो हम क्या करेंगे? उसमें से जो सॉलिड कंपोनेंट होगा उसको फेंक देंगे। We throw away the impurity क्या करेंगे? अब इसमें जो हमारे जो दूध से बटर का जो बना था मिक्सचर बना था, उससे क्या करेंगे? We throw away the impurity उसमें इम्प्योरिटी को अलग कर देंगे। और जो टी का सेपरेशन होता है we use both the component तो उसमें दोनों का कंपोनेंट का यूज़ कर सकते हैं हम। तो देखिए आपका अगला। तो आप इसका आंसर दे रखा है आपका फ़र्स्ट का तो होगा सी जैसे सेपरेशन स्टोन फ्रॉम राइस और जो सेपरेशन होगा किसका? स्टोन का और राइस का। तो वो उसका आंसर क्या होगा? सी सी मतलब ये क्या करेगा? रिमूव करेगा इम्प्योरिटी और हार्मफुल कंपोनेंट ये होगा ना इसका? इम्प्योरिटी और हार्मफुल कंपोनेंट होगा, कौन सा अपना कंकड़ होगा वो? स्टोन होगा वो, उसको अलग करेगा। अब उसका ये क्या है what do you we separate हम इसमें सेपरेट क्यों करते हैं? We throw away the impurity हम जो इम्प्योरिटी होती है उसको अलग कर देंगे। सेकंड देखिए churning milk to obtain butter जो दूध से जो दही दूध से हम जो बटर निकालते हैं, जो दही से बटर निकालते हैं, उसके लिए हमें क्या चाहिए? जो पर्पस क्या होता है? पर्पस जो separate two different but useful component दोनों चीज़ को अलग करना, लेकिन दोनों क्या हो? यूजफुल हो, ठीक है? जैसे छाछ बनती है जो, वो भी तो यूजफुल होता है, उसको हम फेंकते थोड़ी है। और जो बटर होता है, बटर का भी यूजफुल होता है, दोनों कंपोनेंट यूजफुल है, लेकिन उनको हम अलग कर देंगे, सेपरेट कर देंगे। अब इसका जो कौन से इसका वर्क करता है जी, किस काम में आता है हमारे? We use both the component हम इसको दोनों को यूज़ कर सकते हैं। सेपरेट टी लीव्स और सेपरेट की जाती है टी की लीव्स को, उस, उस ये क्या, उसके कारण क्या होता है, पर्पस क्या होता है हमारा? To to remove non non useful component जो यूजफुल नहीं है कंपोनेंट उसको अलग कर देना है। और और इसका क्या आएगा, फ़र्स्ट वाला we throw away the solid component जो सॉलिड कंपोनेंट को थ्रो कर देंगे और लिक्विड कंपोनेंट होगा उसको हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ होगी हमारे सेपरेशन की प्रोसेस। तो आपको पूछा जाए कि आपको सेपरेशन क्यों ज़रूरी होता है किसी चीज़ का, तो क्यों यूज किया जाता है सेपरेट करने के लिए, क्योंकि हम उससे दो डिफरेंट चीज़ को अलग कर सकते हैं और जो यूजफुल चीज़ है उसको हम अपने पास रख सकते हैं और जो नॉन यूजफुल चीज़ है उसको हम उसको अलग कर सकते हैं। और कुछ चीज़ ऐसी होती है जो इम्प्योरिटी होती है उसमें से अलग कर सकते हैं और जो दोनों यूजफुल प्रोडक्ट होंगे फिर भी हम उन दोनों को भी सेपरेट करके यूजफुल स्टोर करके भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। आज के लिए सिर्फ इतना ही, कल कंटिन्यू रखेंगे चैप्टर को।